तो गाइज़ आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज के आए हुए बहुत ही बड़े अपडेट, बहुत ही बड़ा रिक्रूटमेंट आया हुआ है Axis Bank की तरफ से, जिसमें अगर हम टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की बात करें तो इसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज आई हुई है 16,847। ओके सो गाइज इन जॉब वैकेंसीज़ के लिए कोई भी बंदा अप्लाई कर सकता है। आपकी क्वालिफिकेशन किसी भी बैकग्राउंड से क्यों ना हो, चाहे B A, B B A, B C A, B com, M B A, any graduate और डिप्लोमा होल्डर्स यहाँ पे इन जॉब वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे अच्छी बात ये है कि फ्रेशर्स के लिए अलग जॉब वैकेंसीज़ दी गई है, एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स के लिए अलग जॉब वैकेंसीज़ दी गई है। तो गाइज़ अगर आप ट्वेल्थ पास आउट हो, अगर आपने ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम में की हुई है, अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की हुई है, अगर आप लोगों ने एमबीए किया हुआ है, बीबीए किया हुआ या एनी अदर प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन अगर आप लोगों के पास है, आप इन जॉब वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओके सो यहाँ पे एनी Fresher और एक्सपीरियंस कैंडिडेट बोथ मेल और फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी सिटी या स्टेट से है, आप इन जॉब वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे अच्छी बात इन जॉब वैकेंसीज़ की ये है कि आप लोगों को कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे नहीं करना है। जिस भी जॉब के लिए आप इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे, वहाँ पे आप लोगों को ऑनलाइन ही उस जॉब के लिए अप्लाई करना है। कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे नहीं करना है आप लोगों को, simply online mode procedure follow करना है, that's it. तो यहाँ पे अभी बहुत ही बड़ा रिक्रूटमेंट आ चुका है Axis Bank की तरफ से, जिसमें बहुत सब सारी वैकेंसीज़ को आउट किया गया है। तो आप अपनी क्वालिफिकेशन के हिसाब से इन जॉब वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं कि यहाँ पे जो आप लोग देख रहे हैं इसमें कितनी एंट्रीज दी गई है। तो यहाँ पे आप लोग first page, second page, third page, fourth page, fifth, six, seventh, eighth, nine, tenth, ऐसे ही आप पेज टू पेज वाइज आप अपनी क्वालिफिकेशन के हिसाब से इन जॉब वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड यहाँ पे दिया हुआ है कि एक्सपीरियंस दिया गया है कि किस जॉब में कितना एक्सपीरियंस होना चाहिए। लाइक यहाँ पे जो पहली जॉब दी गई है यहाँ पे फोर टू एट एक्सपीरियंस होना चाहिए। किसी जॉब में यहाँ पे ये भी दिया गया है कि वन टू थ्री एक्सपीरियंस होना चाहिए, थ्री टू नाइन या ज़ीरो टू वन। ये वाले जो जॉब्स हैं ये फ्रेशर्स के लिए है। आप लोगों के डाउट्स जो हैं वो आप लोगों के यहाँ पे ही क्लियर होंगे कि किस जॉब के लिए आप एज अ Fresher अप्लाई करना चाहते हो। तो ऐसे ही आप लोगों को नेक्स्ट से नेक्स्ट पेज में जाना है। तो ये टोटल नंबर जो वैकेंसी जो आई हुई है इट्स अबाउट 16,000 प्लस की जॉब वैकेंसीज को आउट किया गया है Axis Bank की तरफ से।
तो यहाँ पे आप सिटी नेम भी चेक करके देख सकते हैं, अप्लाई वाला बटन भी है, लॉग इन टू अप्लाई वाला बटन भी है। किसी भी जॉब वैकेंसीज में अप्लाई करने के लिए फॉर एग्जांपल मैं कोई एक जॉब वैकेंसी के लिए क्लिक कर देती हूँ। फॉर एग्जांपल ये जॉब वैकेंसी है, इस पे बेसिकली आप लोगों को क्लिक करते हैं ना तो यहाँ पे आप लोगों को पूरा जॉब डिस्क्रिप्शन दिखाया जाएगा। रोल एंड फंक्शन क्या है इस जॉब डिस्क्रिप्शन का, डिपार्टमेंट कौन सा है, लोकेशन क्या है, ओपनिंग्स कितनी है इसकी, एक्सपीरियंस कितना चाहिए इनको। तो यहाँ पे आप लोग चेक करके देख सकते हो। यहाँ पे ये भी चेक करके देख सकते हो ये कब पोस्ट हुआ है, ये जो इन लोगों की तरफ से Axis Bank की तरफ से जो ये रिक्रूटमेंट आया हुआ है, आप यहाँ पे ये भी चेक करके देख सकते हो कि इन लोगों ने ये पोस्ट कब किया हुआ है। दैट मीन्स कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून 2021 में ये पोस्ट किया गया है, तो ये अभी Fresher ही फ्रेशर्स जॉब ही है। ओके, तो गाइज यहाँ पे आप लोग चेक करके देख सो अबाउट द रोल की रिस्पॉन्सिबिलिटीज, क्वालिफिकेशन इसके लिए क्या है, that is graduation with less than one year of experience, that is any fresher candidate यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। रोल प्रोफिशिएंसीज के बारे में भी आप यहाँ पे चेक करके देख सकते हो, that is good communication skills होने चाहिए आप में, excellent lead generation, ability to handle pressure, ability to work successfully, high sales orientation. Okay, तो गाइज इसी तरीके के साथ आप इन सभी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइज इसी तरह आप इन जॉब वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे both male and female apply कर सकते हैं। पोस्ट के बारे में मैंने आप लोगों को बता ही दिया कि कितनी वैकेंसीज आई हुई है। एज लिमिट की अब हम बात करते हैं। एज लिमिट यहाँ पे दिया गया है 18 टू 40 इयर्स का बंदा होना चाहिए। So minimum is 18 and maximum is 45 years. Okay, so यहाँ पे क्या बताया गया है कि अब हम बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। तो जो ही आप लोग अप्लाई वाले प्रोसीजर को फॉलो करते हो, अपना रिज्यूमे अपलोड करते हो, बाकी अदर डिटेल्स आप लोग मेंशन कर देते हो, तो उसके बाद सिलेक्शन आप लोगों की कैसे होगी यहाँ Axis Bank में, वो ये है कि आप लोगों का बाज़ाब्ता रिटन एग्जामिनेशन होगा। तो रिटन एग्जामिनेशन अगर आप क्वालिफाई कर लेते हो तो उसके बाद आप लोगों का इंटरव्यू होगा। तो इंटरव्यू के बेसिस पे आप लोगों को यहाँ पे किसी भी जॉब के लिए सिलेक्ट कर दिए जाओगे। ओके, सो ये सिलेक्शन प्रोसीजर है। तो अगर हम पे स्केल की बात करें तो according to your qualification, according to your experience, according to your जिस भी जॉब के लिए आप अप्लाई करना चाहोगे। सो गाइज अब आप जिस भी जॉब के लिए इंटरेस्ट रखते हो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी अदर डिटेल्स आप लोगों को यहाँ पे इनके ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगी। लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहाँ से आप ये सभी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हो। So guys this is all about the platform, all about the job vacancies. अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए मेरी यूट्यूब चैनल को, ताकि आप लोगों को ऐसी डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में पता चले। Thank you so much. अस्सलाम वालेकुम।